इसे हम हिंदी में झूला कहते हैं और इसे english में हैमॉक कहते हैं। इसे हम हिंदी में पालना बोलते हैं और इसे english में क्रिब या क्रैडल बोलते हैं। इसे हम हिंदी में आरामदायक कुर्सी बोलते हैं और इसे english में लव सीट बोलते हैं। इसे हम हिंदी में गद्देदार चौकी बोलते हैं और इसे english में ओटोमैन बोलते हैं। इसे हम हिंदी में बार का स्टूल बोलते हैं और इसे english में बार स्टूल बोलते हैं। इसे हम हिंदी में बाहदार कुर्सी बोलते हैं और इसे english में आर्म चेयर बोलते हैं। इसे हम हिंदी में हाई कुर्सी बोलते हैं और इसे english में हाई चेयर बोलते हैं। इसे हम हिंदी में दोलन कुर्सी बोलते हैं और इसे english में रॉकिंग चेयर बोलते हैं। इसे हम हिंदी में विंग की कुर्सी बोलते हैं और इसे english में विंग चेयर बोलते हैं। इसे हम हिंदी में आराम कुर्सी बोलते हैं और इसे english में इजी चेयर बोलते हैं। इसे हम हिंदी में कक्ष विभाजन बोलते हैं और इसे english में रूम डिवाइडर बोलते हैं। इसे हम हिंदी में पायदान बोलते हैं और इसे english में फुटरेस्ट बोलते हैं। इसे हम हिंदी में सफरी पलंग बोलते हैं और इसे english में कैंप बेड बोलते हैं। इसे हम हिंदी में बीन बैग बोलते हैं और इसे english में भी बीन बैग ही बोलते हैं। इसे हम हिंदी में सोफ़ा बेड बोलते हैं और इसे english में भी सोफ़ा बेड ही बोलते हैं। इसे हम हिंदी में कहते हैं सीको या डाली से बना हुआ और इसे english में कहते हैं वीकर। इसे हिंदी में हम ताक कहते हैं और इसे english में हम सेल्फ कहते हैं। इसे हिंदी में शाइका बोलते हैं और इसे english में बंक बेड बोलते हैं। इसे हम हिंदी में चारपाई बोलते हैं और इसे english में रोप बेड बोलते हैं। इसे हम हिंदी में श्रृंगारदान बोलते हैं और इसे english में ड्रेसिंग टेबल बोलते हैं। इसे हम हिंदी में फ़ाइल रखने की अलमारी बोलते हैं और इसे english में फाइलिंग कैबिनेट बोलते हैं। इसे हम हिंदी में बाँस का स्टूल बोलते हैं और इसे english में बैम्बू स्टूल बोलते हैं। इसे हम हिंदी में दरवाज़ा बोलते हैं और इसे english में डोर बोलते हैं।
इसे हम हिंदी में वुड स्टेप स्टूल बोलते हैं और इसे english में भी वुड स्टेप स्टूल ही बोलते हैं। इसे हम हिंदी में छोटी सी मेज बोलते हैं और इसे english में ओकेजनल टेबल बोलते हैं। इसे हम हिंदी में रतन कुर्सी बोलते हैं और इसे english में रतन चेयर बोलते हैं। इसे हम हिंदी में दराज बोलते हैं और इसे english में ड्रॉर बोलते हैं। इसे हम हिंदी में शोकेस बोलते हैं और इसे english में भी शोकेस ही बोलते हैं। इसे हम हिंदी में खुलने और बंधने वाली कुर्सी बोलते हैं और इसे english में फोल्डिंग चेयर बोलते हैं। इसे हम हिंदी में पढ़ने की कुर्सी बोलते हैं और इसे english में रीडिंग टेबल बोलते हैं। इसे हम हिंदी में कुर्सी बोलते हैं और इसे english में चेयर बोलते हैं। इसे हम हिंदी में मेज बोलते हैं और इसे english में टेबल बोलते हैं। इसे हम हिंदी में खाने की मेज़ बोलते हैं और इसे english में डिनर टेबल बोलते हैं। इसे हम हिंदी में कॉफ़ी की मेज़ बोलते हैं और इसे english में कॉफ़ी टेबल बोलते हैं। इसे हम हिंदी में पलंग बोलते हैं और इसे english में बेड बोलते हैं। इसे हम हिंदी में एंड टेबल बोलते हैं और इसे english में भी एंड टेबल ही बोलते हैं। इसे हम हिंदी में सोफ़ा बोलते हैं और इसे english में भी सोफ़ा ही बोलते हैं। इसे हिंदी में झुकने वाली कुर्सी बोलते हैं और इसे english में रिक्लाइनर बोलते हैं। इसे हम हिंदी में ढलवा मेज बोलते हैं और इसे english में डेस्क बोलते हैं। इसे हम हिंदी में पेटिका बोलते हैं और इसे english में कैबिनेट बोलते हैं। इसे हम हिंदी में बेंच कहते हैं और इसे english में प्यू बोलते हैं। इसे हम हिंदी में फुटोन बोलते हैं और इसे english में भी फुटोन ही बोलते हैं। इसे हम हिंदी में अलमारी बोलते हैं और इसे english में कपबोर्ड बोलते हैं। इसे हम हिंदी में दराजदार अलमारी बोलते हैं और इसे english में चेस्ट ऑफ़ ड्रॉर्स बोलते हैं। इसे हम हिंदी में कपड़े की अलमारी बोलते हैं और इसे english में वार्डरोब बोलते हैं।